नमस्कार दोस्तों, दिन भर की सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं, जहां पर एक एक करके चलेंगे तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे, इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में बने रहिएगा। तो वहीं दोस्तों, खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर न हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर आप लोगों को आगे ये वीडियो पसंद आए तो एक प्यार भरा लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा जय हिंद जय भारत। दरअसल दोस्तों, पहली बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, संयुक्त विपक्षी गठबंधन इंडिया ने बढ़ा दी है केंद्र सरकार की मुश्किलें। सरकार के खिलाफ दो अविश्वास प्रस्ताव पेश किए गए हैं। congress पार्टी ने जारी किया है सभी सांसदों को व्हिप। जी हां दोस्तों, लोकसभा में congress के उपनेता और नॉर्थ ईस्ट के प्रमुख नेताओं में माने जाने वाले गौरव गोगोई ने संसद में अविश्वास प्रस्ताव पेश कर दिया है और वहीं गोगोई के अलावा तेलंगाना की बीआरएस पार्टी के सांसद नामा नागेश्वर राव ने भी केंद्र सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव संसद में पेश किया है। सूत्रों ने बताया है कि मणिपुर के मुद्दे पर प्रधानमंत्री मोदी पर संसद के भीतर बयान देने का दबाव बनाने के कई विकल्पों पर विचार करने के बाद यह फैसला किया गया कि अविश्वास प्रस्ताव ही सबसे कारगर रास्ता होगा, जिसके जरिए सरकार को इस मुद्दे पर चर्चा के लिए मजबूर किया जा सकेगा। इन सब के बीच में congress पार्टी ने अपने लोकसभा सांसदों को आज संसद में उपस्थित रहने के लिए तीन लाइन का व्हिप भी जारी कर दिया है। यानी कि कुल मिलाकर के देखा जाए तो अब मोदी सरकार की मुश्किलें congress पार्टी और संयुक्त विपक्ष ने बढ़ा दी हैं। संसद के अंदर दो दो अविश्वास प्रस्ताव पेश किए गए हैं। ये यहाँ पर दोस्तों इस समय की बड़ी अपडेट सामने निकल के आई है। अगर आप लोग भी संयुक्त विपक्षी गठबंधन इंडिया के समर्थन में हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। संसद के बाहर राहुल_गाँधी ने संभाल लिया है मोर्चा। मोदी जी आप हमें चाहें जो भी कहें, लेकिन हम ही इंडिया हैं। राहुल_गाँधी की तरफ से आ चुका है बड़ा बयान। जी हां दोस्तों, भाजपा की नींद उड़ चुकी है। जब से विपक्षी दलों ने अपने गठबंधन का नाम इंडिया रखा है, तब से ही भाजपा के नेता लगातार अनाप शनाप बयान जारी कर रहे हैं। और इन सब के बीच में PM Modi विपक्षी गठबंधन इंडिया पर हमला करके घिर गए हैं। congress और तमाम विपक्षी पार्टियों ने उनको घेरा है। मणिपुर पर संसद में कुछ ना बोलने वाले PM Modi ने संसद परिसर में हुई अपनी बैठक में इंडिया नाम पर यह कहकर के अटैक किया कि ये नाम ईस्ट इंडिया कंपनी में भी शामिल है और इंडियन मुजाहिदीन और पीएफआई में भी है, जिस पर congress के नेता राहुल_गाँधी ने इसका करारा जवाब दिया है। राहुल_गाँधी ने लिखा है कि आप हमें चाहें जिस नाम से बुलाएं मोदी जी, लेकिन हम ही इंडिया हैं। हम मणिपुर को ठीक करेंगे और हर महिला और बच्चे के आंसू पोंछने में मदद करेंगे। हम उसके सभी लोगों के लिए प्यार और शांति वापस लाएंगे। हम मणिपुर में भारत के विचार का पुनर्निर्माण करेंगे। ये यहाँ पर राहुल_गाँधी ने ऐसा बयान दिया है, जिसके बाद भाजपा के तमाम नेताओं को मिर्ची लगना तय है। दोस्तों, आप लोगों की क्या कुछ राय है राहुल_गाँधी के बयान पर, क्योंकि संसद का मानसून सत्र जारी है और इन सब के बीच में राहुल गांधी ने संसद के बाहर से ही मोर्चा संभाल रखा है। अगर आप लोग भी राहुल गांधी के समर्थन में हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगली खबर बताते चलें। कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री और कांग्रेस के दिग्गज नेता डीके शिवकुमार का गंभीर आरोप, कहा सिंगापुर में कर्नाटक की कांग्रेस सरकार गिराने की रची जा रही है साजिश। जी हां दोस्तों, कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री डीके शिवकुमार ने बड़ा आरोप लगाया है। डीके शिवकुमार ने कहा है कि सिंगापुर में कर्नाटक की कांग्रेस सरकार को गिराए जाने की साजिश रची जा रही है। कर्नाटक के डिप्टी सीएम ने दावा करते हुए कहा है कि उन्हें जानकारी है कि राज्य के कांग्रेस शासन को गिराने के लिए सिंगापुर में एक साजिश रची जा रही है, जिससे राजनीतिक दलों को झटका लगा है। बेंगलुरु में पत्रकारों से बातचीत करते हुए डीके शिवकुमार ने कहा है कि मुझे जेडीएस नेता एचडी कुमारस्वामी की सिंगापुर यात्रा के बारे में जानकारी मिली है। उन्होंने कहा है कि यहां बेंगलुरु में एक गेम प्लान को अंतिम रूप देने के बजाय वो हमारी सरकार गिराने के लिए एक रणनीति पर काम करने के लिए सिंगापुर चले गए। इसके साथ ही यहां पर उन्होंने कहा है कि कांग्रेस पार्टी सभी पर कड़ी नजर रख रही है। ये यहां पर देख सकते हैं कि डीके शिवकुमार ने काफी बड़ा खुलासा किया है। इस बीच एक और बड़ी खबर बताते चलें। तृणमूल कांग्रेस के नेता डेरेक ओब्रायन का बड़ा आरोप, कहा संसद में विपक्ष के नेता का माइक बंद किया गया। जी हां दोस्तों, जैसा कि अब तक राहुल गांधी सरकार पर आरोप लगाते आए कि संसद में विपक्षी नेताओं को बोलने नहीं दिया जाता, उनका माइक भी बंद किया जाता है, और एक बार फिर से राहुल गांधी की बात सच साबित हुई है। तृणमूल कांग्रेस के राज्यसभा सांसद डेरेक ओब्रायन ने आरोप लगाया है कि संसद में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे का माइक बंद कर दिया गया। उन्होंने कहा है कि इंडिया गठबंधन का प्रत्येक सदस्य विरोध में संसद से बाहर चला गया। विपक्षी दल संसद के मौजूदा मानसून सत्र के दौरान मणिपुर मुद्दे को उठाने की लगातार कोशिश कर रहे हैं और PM Modi के बयान से कम उनको कुछ भी मंजूर नहीं है। लेकिन इन सब के बीच में जब यहाँ पर देख सकते हैं कि कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे संसद में बोल रहे थे, तब उनका माइक ही बंद कर दिया गया, जिसके कारण यहाँ पर सभी सांसदों ने संसद से बाहर जाना ही उचित समझा। ये यहाँ पर देख सकते हैं कि लगातार तानाशाही देखने को मिल रही है। पहले ये लोग राहुल गांधी का माइक बंद करते थे और अब मल्लिकार्जुन खड़गे का माइक बंद कर देते हैं, यानी कि बोलने भी संसद में नहीं दिया जा रहा है विपक्षी नेताओं को। इसके साथ ही एक और खबर की तरफ बढ़ते हैं। दूसरी राज्य सरकारों के खिलाफ तो अति कर देते हो और अपनी सरकार से कुछ नहीं कहते। सुप्रीम कोर्ट की केंद्र सरकार को बड़ी फटकार।
सुप्रीम कोर्ट ने नागालैंड में महिला आरक्षण के मुद्दे पर केंद्र सरकार को जमकर के फटकार लगाई है। शीर्ष अदालत ने केंद्र सरकार पर जबरदस्त तरीके से भड़ास निकाली है। बताते चलें आप लोगों को, सुप्रीम कोर्ट ने इस मुद्दे पर सरकार को घेरा है। शीर्ष अदालत ने कहा है कि केंद्र सरकार भाजपा द्वारा शासित राज्यों के खिलाफ कार्रवाई करने में विफल रही है। अदालत ने सख्त टिप्पणी करते हुए नागालैंड में महिलाओं को आरक्षण देने में विफल रहने पर सरकार से सवाल किया। रिपोर्ट के मुताबिक अदालत ने कहा कि आप अपनी ही पार्टी की राज्य सरकारों के खिलाफ कार्रवाई आखिर क्यों नहीं करते? आप उन राज्य सरकारों के खिलाफ अतिवादी रुख अपनाते हैं, यानी कि कड़ा रुख अपनाते हैं जो आपके प्रति उत्तरदायी नहीं है, लेकिन जब राज्य में आपकी सरकार होती है तो आप कुछ नहीं करते हैं। अदालत ने एक अवमानना याचिका पर सुनवाई करते हुए ये सख्त टिप्पणियां की हैं और केंद्र सरकार को जमकर के खरी खोटी सुनाई है। इसके साथ ही एक और अपडेट की तरफ चलते हैं। विपक्ष का आरोप, गठबंधन बनने से PM Modi परेशान हैं, इंडिया से नफरत करने लगे हैं। विपक्षी गठबंधन इंडिया के घटक दलों ने आरोप लगाया है कि विपक्ष का यह मोर्चा बनने से PM Modi और तमाम भाजपाई बैकफुट पर हैं तथा इंडिया की तुलना अब यहां पर कई विवादित संगठनों से कर रहे हैं। पूरे मामले पर congress के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने ट्वीट किया, मोदी जी आपको पूर्वोत्तर पर एक्ट ईस्ट नीति नहीं दिख रही है, पर आपको ईस्ट इंडिया कंपनी दिख रही है। इस इंडिया ने ही अंग्रेजों की ईस्ट इंडिया कंपनी को हराया था, इस इंडिया ने ही इंडियन मुजाहिदीन को भी हराया था। ये यहाँ पर congress के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने करारा जवाब दिया है। इस समय के दोस्तों आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इन खबरों को, मुख्य समाचारों को अपने सभी दोस्तों में शेयर कीजिएगा ताकि आप सभी के दोस्त भी बड़ी खबरों को जान सकें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।